हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा जो Megludyne injection जिसके अंतर्गत साल्ट आता है फ्लूनिक्सिन मेग्लुमाइन और जिसके अंतर्गत साल्ट हो Tolfenamic Acid यानी MaxxtolInjection, जिस तरह से ये इंटास का है ये विरबेक का है। जो इस साल्ट का इंजेक्शन कोई सी भी हो, किसी भी कंपनी का है, लेकिन इन दोनों इंजेक्शनों में क्या अंतर है, दोनों में से अच्छा कौन है, क्योंकि बहुत सी इस प्रकार के बात कई कमेंट्स करते हैं या कॉल भी करते हैं कि सर ये फ्लूनिक्सिन मेग्लुमाइन अच्छा है या Tolfenamic Acid है जो दर्द सूजन के अंतर्गत प्रयोग करते हैं, दोनों में से अच्छा इंजेक्शन कौन सा है। तो आज की वीडियो के अंतर्गत मैं आपको अच्छी तरह से डिटेल से बताऊंगा कि कौन सी बीमारी में कौन सा इंजेक्शन बहुत अच्छा है और सबसे बेटर इंजेक्शन कौन सा है, कौन सा इंजेक्शन आप अपने पास रखेंगे तो आपको सबसे ज़्यादा बेनिफिट देखने को मिलता है, कौन सा इंजेक्शन ज़्यादा सेफ है। इन दोनों इंजेक्शन के बारे में आज आपको डिटेल से बताया जाएगा। वैसे Megludyne injection के बारे में अलग से एक मेरे चैनल पर एक डिटेल से वीडियो बनी हुई है, यदि आपको जा कर के देखना है अलग से तो वो भी बनी हुई है। मैक्सटोल है, इसके बारे में अलग से एक डिटेल से वीडियो बनी हुई है, आपको जा कर के देख सकते हैं। तो वीडियो लंबी भी होगी तो स्किप करके मैं देखें। यदि अभी भी जो इस चैनल पर जो नए जुड़े हैं तो पहले आप इस चैनल को Subscribe जरूर कर लें, जो लाल वाला बटन आपको दिख रहा है उसको दबा लें, साथ में आप बेल आइकन को भी दबाएं और उसमें जो आल वाला ऑप्शन आता है उसको दबाएं ताकि भविष्य में आने वाली हर प्रकार की वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे। देखो, सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि दोनों इंजेक्शन कौन कौन सी बीमारियों में काम करते हैं, दोनों इंजेक्शनों का आप प्रयोग कर सकते हैं, दोनों किसी तरह की बीमारी। यदि आपके पशु में किसी भी तरह की यदि कोई बुखार हो गई है, दर्द बुखार है, सूजन है, तो आप दोनों इंजेक्शनों का प्रयोग कर सकते हैं। कहने का मतलब है किसी भी दर्द हो, सूजन हो, कहीं पर लग गई है, चोट लग गई है, सूजन आ गई है, इन्फ्लामेशन हो गया है, आपके पशु में बॉडी के शरीर पर सूजन आ गई है, बहुत ज़्यादा सूज गया है, कहीं पर लग गई है, उसकी वजह से चोट आ गई है, गांठें बन गई हैं, तो दोनों इंजेक्शनों का आप प्रयोग कर सकते हैं। दोनों ही आपके पशु में अच्छा रिजल्ट देखने को मिलते हैं। रही बात किसी भी तरह की यदि आपके पशु में मसल से संबंधित कोई दिक्कत आ गई है या आपके पशु में कहीं से गिर गया है, पड़ गया है, नीचे गिर गया है, तो उसके शरीर का जो मांस का कुछ भाग फट गया है, तो उस स्थिति में आपको दोनों इंजेक्शनों में से जो Tolfenamic Acid injection है इसका रिजल्ट आपके पशु में अच्छा मिलता है। यदि जो पशु टूट गया या शरीर का मांस फट गया, इसका इंजेक्शन इसमें अच्छा इसका रिजल्ट है। जो देखा हुआ है वह बता रहा हूँ मैं आपको, अच्छा रिजल्ट आपके पशु में देखने को मिलेगा। इसी तरह से यदि आपके पशु में किसी भी तरह का इन्फेक्शन है, जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन है, यानी सांस लेने में दिक्कत है, निमोनिया हो गया है, ड्रेंचिंग निमोनिया है, या आपके पशु में अदर जो निमोनिया हो गया है और सांस दिक्कत आ रही है आपके पशु में, टेम्परेचर हाई हो गया है, तो उस स्थिति के दौरान आप दोनों जो इंजेक्शन है, दोनों इंजेक्शनों का प्रयोग आप अपने पशुओं में करवा सकते हैं। दोनों का ही अच्छा रिजल्ट है किसी भी तरह के। यदि आपके पशु में जिस प्रकार से यदि आपके पशु में थन से संबंधित है, मेस्टाइटिस में हो गया या मेमोरी ग्लैंड में सूजन आ गई है, जैसे थन सूज गया है, अडर में सूजन आ गई है, दर्द कर रहा है आपका पशु, बहुत ज़्यादा दर्द कर रहा है, तो उस स्थिति के दौरान आपको Megludyne injection का रिजल्ट इस मैक्सटोल जो Tolfenamic Acid है इससे आपसे कई गुना अच्छा रिजल्ट आपको इस इंजेक्शन से मिलेगा और आपके पशुओं के लिए अच्छा सेफ भी रहेगा। यदि आपके पशु में मूत्र से संबंधित किसी भी तरह का यदि संक्रमण है, इन्फेक्शन है, सूजन आ गई है, तो उस स्थिति के दौरान भी दोनों इंजेक्शन का प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन यदि आपको जिस प्रकार से मेट्राइटिस है, गर्भाशय में सूजन आ गई है, जो अदर है इंटर, उसमें आपको अच्छा रिजल्ट मिलता है किसका, जो मेग्लूडाइन है, फ्लूनिक्सिन मेग्लुमाइन जिस इंजेक्शन के अंदर साल्ट आता है, इस इंजेक्शन का रिजल्ट उस केस में आपके पशुओं में अच्छा मिलता है। देखो मेग्लूडाइन जो इंजेक्शन है, इस इंजेक्शन का आपको कौन सी बीमारियों में इस इंजेक्शन से अच्छा रिजल्ट मिलता है, मेस्टाइटिस है उसमें मिलता है, थनैला रोग है, मेट्राइटिस है उसमें मिलता है। और रही बात यदि आपके पशु में एंडोटॉक्सीमिया है, उसमें सेप्टिसीमिया है, उसमें भी आपके पशुओं में अच्छा रिजल्ट आपको देखने को इस इंजेक्शन का अच्छा मिलता है, जो है Tolfenamic Acid से आपके पशु में। जिस तरह से यदि आपके पशु में किसी भी प्रकार की और भी कोई दिक्कत हो गई है जिस तरह से, तो आपको उन इंजेक्शन में जिस प्रकार से बुखार के अंदर भी आपके पशु में अच्छा रिजल्ट फ्लूनिक्सिन मेग्लुमाइन का ही मिलता है। जो यदि आपके पशु में कई दिनों से बीमार है, कई तरह की यदि बीमारियां यदि आपके पशु में हो चुकी हैं, यदि आप वहां पर दर्द सूजन, इन्फ्लामेशन या इंटरनल इन्फेक्शन यदि आपके पशु में ना हो, तो उसके तौर पर यदि आप कोई इंजेक्शन प्रयोग लेना चाहते हैं तो दोनों में से आप जो मेग्लूडाइन जो इंजेक्शन है वह इंजेक्शन का आप अपने पशु में प्रयोग करवाएं, टोलफिनामिक से आपके पशु में अच्छा रिजल्ट मिलेगा। रही बात इनकी दोनों की डोज, जो मैं डोज आपको बताऊं तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूं जो MaxxtolInjection है जिसके अंदर साल्ट टोलफिनामिक, इन इंजेक्शनों को डोज होती है एक एम एल पर बीस के जी बॉडी वेट, यानी जिन पशुओं का बॉडी वेट चार सौ के जी है तो उसे आप बीस एम एल इंट्रामस्कुलर व इंट्रावेनस दोनों रूट से आप इस इंजेक्शन का प्रयोग अपने पशुओं में करवा सकते हैं। रही बात जो MaxxtolInjection है, बीस एम एल आपको एक साइड में एक साथ न लगाएं, दस दस एम एल दोनों साइड या पुट्ठू में या गर्दन में कहीं पर भी लगा रहे हैं तो दोनों साइड में लगाएं, सेफ रहेगा। इसी प्रकार इसकी डोज होती है मेग्लूडाइन की, इसकी डोज होती है एक एम एल से लेकर के दो एम एल पर पैंतालीस के जी बॉडी वेट, यानी जिन पशुओं का बॉडी वेट पैंतालीस के जी है तो आप उसे दो एम एल या एक एम एल तक प्रयोग कर सकते हैं। यानी इसकी डोज फ्लूनिक्सिन मेग्लुमाइन है, इसकी डोज इससे हाफ है, कम है डोज, और बट रिजल्ट भी जो मेग्लूडाइन जो इंजेक्शन आता है इस इंजेक्शन का रिजल्ट इस Tolfenamic Acid से अच्छा मिलता है। रही बात, अब कई बहुत इस प्रकार के क्वेश्चन करते हैं, प्रेगनेंसी, प्रेगनेंसी में यदि आप लगाते हैं किसी भी तरह के, यदि आपका पशु कोई सी ट्राइमेस्टर में हो, प्रेगनेंसी सेफ है मेग्लूडाइन।
यानी प्रेग्नेंट पशु में आप मेग्लूडाइन लगवाएं। किसी भी तरह की कोई भी दिक्कत है जो मैंने आपको बताई है, इस तरह की जो आप कहते हैं ना कि दर्द सूजन बुखार के जो इंजेक्शन है, उनमें इंजेक्शनों में यदि आपको इस तरह का इंजेक्शन है जो किसी भी तरह कोई साइड इफेक्ट न करे तो आप ये इंजेक्शन प्रयोग कर सकते हैं। किसी भी तरह की anti inflammatory, analgesic and antipyretic यानी दर्द सूजन बुखार में आपके पशुओं के लिए सेफ भी रहेगा। रही बात जो Megludyne injection है, ये इंजेक्शन आपके किसी भी तरह के पशु, छोटे से लेकर के बड़े पशु में, यानी लग जितने भी प्रकार के जो जानवर होते हैं, जो चिड़ियाघर से लेकर के जो लार्ज एनिमल्स हैं, सभी में इस इंजेक्शन का प्रयोग फ्लूनिक्सिन मेग्लुमाइन का प्रयोग करवा सकते हैं। बट आप इस MaxxtolInjection का प्रयोग नहीं करवा सकते। मैक्सटोल का इंजेक्शन का प्रयोग आप गाय है, भैंस है, भेड़ है, बकरी है, उनमें ही आप इसका प्रयोग करवा सकते हैं। या सुअर है या घोड़े हैं, उनके अंतर्गत आप इस इंजेक्शन का प्रयोग करा सकते हैं। लेकिन जो छोटे एनिमल्स हैं, वो छोटे से छोटे हैं, इन सभी में आप इस इंजेक्शन का प्रयोग फ्लूनिक्सिन मेग्लुमाइन है, इस इंजेक्शन का प्रयोग उन पशुओं में करवा सकते हैं। रही बात डोज आपको सही ही लगवानी है। Flunixin meglumine injection की डोज है वो आप 12 घंटे बाद में आप रिपीट कर सकते हैं। जो Megludyne injection आता है इसकी डोज जैसे आपने आज लगा दिया तो दूसरे दिन या शाम को भी आप इस इंजेक्शन की रिपीट कर सकते हैं। लेकिन इस इंजेक्शन को आप Tolfenamic Acid है, इस इंजेक्शन को आप रिपीट दो दिन बाद में ही आपके पशुओं में कर सकते हैं। कंटिन्यूटी आप लगातार इस इंजेक्शन को नहीं लगा सकते, लगातार आप इस इंजेक्शन का प्रयोग कर सकते हैं। जिस प्रकार से आपके पशु में थनैला रोग हो गया है तो इसमें यदि आपको लगातार यदि दर्द सूजन है तो अच्छा रिजल्ट लेना है, बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। जो एंटीबायोटिक जो अदर इंजेक्शन यदि आप लगा रहे हैं तो उनके साथ आप ये इंजेक्शन लगाएं, बहुत ही है। मेट्राइटिस में है, जिस प्रकार से इंटरनल यदि आपके पशु में वेजाइनल इन्फेक्शन हो गया, कंटिन्यूटी यदि किसी भी तरह की जो एंटीबायोटिक यदि इंजेक्शन लगवा रहे हैं तो उन इंजेक्शनों के साथ आप इस इंजेक्शन का भी प्रयोग जिस प्रकार से दो से तीन दिन यदि आप प्रयोग करवा रहे हैं तो आप इस इंजेक्शन का प्रयोग कर सकते हैं। जिस प्रकार से कई पशु में यदि निमोनिया की शिकायत हो जाती है तो उसमें आप लगातार जो एंटीबायोटिक इंजेक्शन पशु में तीन से चार दिन लगाई जाती हैं तो उनके साथ भी जो ये इंजेक्शन है, ये इंजेक्शन आप मेग्लूडाइन का प्रयोग कंटिन्यूटी करवा सकते हैं। रही बात Tolfenamic Acid का इंजेक्शन का प्रयोग आप कम करवा सकते हैं, ज़्यादा दिन आप प्रयोग उन पशुओं में नहीं करवा सकते। ये ज़रूर है कि यदि आप किसी भी पशु में यदि जो लॉन्ग एक्टिव यदि एंटीबायोटिक इंजेक्शन यदि आप उन पशुओं को लगा करके आते हैं तो उनके साथ यदि आप मैक्सटोल जो Tolfenamic Acid injection आता है वो लगाएंगे तो आपको एक से दो दिन आपको उस पशु को इंजेक्शन लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, वो आपको बाद में लगानी पड़ेगी। देखो, अच्छा किसी रोग में Tolfenamic Acid अच्छा है, किसी रोग में Megludyne injection अच्छा है। ऐसा नहीं है कि ये अच्छा नहीं है, अच्छा है, लेकिन दोनों की यदि तुलनात्मक यदि अध्ययन करूं, मैं अध्ययन से बताऊं तो इसमें सबसे जो अच्छा इंजेक्शन है वह अच्छा इंजेक्शन है मेग्लूडाइन ही इस इंजेक्शन से कई गुना बेटर अच्छा रिजल्ट देने वाला इंजेक्शन है जो बड़ी बड़ी बीमारियां होती हैं। रही बात, ये इंजेक्शन किसी भी तरह के पशु में प्रयोग कर सकते हैं, ये भी एक इसमें बेनिफिट देखने को मिलता है। रही बात जिस प्रकार से यदि आपके पशु में गैस्ट्रो इन्फेक्शन है या अदर इन्फेक्शन है तो उसमें आप इस इंजेक्शन का प्रयोग न करें। और अदर डिटेल से जाना है तो वो बताई गई है, वीडियो जा करके देख लें दोनों इंजेक्शन के बारे में डिटेल से वीडियो में। यदि आपको ये दोनों जी इंजेक्शनों के बारे में जो तुलनात्मक यदि आपको बताया गया है, यदि ये मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो नीचे जाके आप कमेंट में लिखें। मेरी वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ और मेरे जितने वेटरनरी स्टूडेंट हैं उनके साथ आप इस वीडियो को जितना हो सकता है आप इसको शेयर कर दें। इसी तरह से आपको अदर जो Analgesic injection के बारे में यदि तुलनात्मक यदि अच्छा कौन सा इंजेक्शन है जानना चाहते हैं तो उनसे जाके आप कमेंट में लिखें। मेरी वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ और, और पशुपालकों के साथ भी इस वीडियो को शेयर करें। इसी तरह से आप मेरी वीडियो देखते रहें, इसी तरह से आप मेरे को प्यार देते रहें। थैंक्स, धन्यवाद।